दोस्तों बिना बर्मी कमपोस्ट बिना कोको पिट के हम अपने घर में अपने गार्टन की मिट्टी से अंजीर का पौधा कैसे लगाएं इसका वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं वीडियो को इसकिप न करें वरना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल हिंड ट्रिक में तो चलिए हम अपना वीडियो स्टाइट करते हैं यह हमने एक अंजीर लिया है और इसको हमने एक कटोरी में पानी डालके 12 गंटे के लिए भीगा कर रख दिया है दोस्तों इस बात का ध्यान रखिए कि 12 गंटे से जागा ना भीगाए बना है इसके बीज सड़ भी सकते हैं 12 गंटे हो चुके हैं और देखिए हमारा अंजीर अच्छे से फूल गया है और ये बीज निकालने के लिए बूरा तयार हो गया चलिए हम अब इसके बीज निकालते हैं इसको हम दो तुकड़ा कर लेंगे और इसको हम पानी में दुबा दुबा के इसके बीज सारे निकाल लेंगे देखिए इस तरह से हम इसके सारी बीज निकाल लेंगे अंजीर का पौधा लगाने के लिए ये बीज तैयार हो गए है अब हम बात करते हैं मिट्टी की तो हमने आपको पहले ही बताया है कि इसमें हम सिर्फ पौर सिर्फ गार्डन की मिट्टी लेंगे इसमें हमने कुछ भी नहीं मिलाया है इस तरह सा हमने गार्डन की मिट्टी ले लिए जो अंजीर के बीज हमने तैयार करके रखे हैं आप इस मिट्टी में हम इसको डाल देंगे देखिए दोस्तो हमने सारे बीज इस गंबले में डाल दिये हैं सारे बीच डालने के बाद हम इसमें एक मट्टी के लेयर चड़ा देंगे, इसमें हम जाता मूटी लेयर नहीं चड़ाएंगे तो बीच अच्छे से उग नहीं पाएंगे अब इसमें हम पानी स्प्रे करतेंगे और इसको ऐसी जगा रखेंगे जहां पे ज़्यादा धूपना पड़ती हो और हर दूसरे तीसरे दिन हम इसमें पानी डालते रहेंगे दोस्तों बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि पानी इसमें स्प्रे करके ही डालें पग्गे से न डालें वरना आपके बीज मट्टी के अंदर दब चाहेंगे और ये ठीक से उग नहीं पाएंगे देखें दोस्तों 15 दिन हो गया है और ये हमारा पौधा बहुत अच्छे से उगना शुरू हो गया है जो हमने इसके अंजीर के बीज लगाये थे देखिए सारे निकल रहे हैं एक महिना बात देखिए अंजीर के पौदे बहुत अच्छ से लग गए हैं और ये थोड़ा बड़े भी होने लगए हैं आप इसको निकाल के कहीं पर भी लगा सकते हैं यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शियर और सब्सक्राइब को ना भूने थैंक यू